गुड मॉर्निंग स्टूडेंट बच्चों, आज की वर्चुअल क्लास में मैं आपको अभ्यास सागर पाठ एक, बारह मासा करवाने जा रही हूँ। इसमें संयुक्त व्यंजन एवं उच्चारण के बारे में पूछा गया है। कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं। चैत महीने का प्यारा खटमिट्ठी सी धूप है, छुट्टी हुई मदरसों की सावन की शोभा न्यारी, भैया कुआर महीने में यह जीवन त्योहार है। इसमें जो संयुक्त व्यंजन दिए गए हैं उनको रेखांकित किया है। प्यारा, खटमिट्ठी, छुट्टी, न्यारी, क्वार, त्योहार। इससे बिल्कुल ये आसान हो गए। इनको जो संयुक्त व्यंजन रेखांकित किए गए हैं उनको छुट्टी, न्यारी, क्वार, खटमिट्ठी, त्योहार, इन संयुक्त व्यंजनों को नीचे खाली स्थान में लिखा गया है। दूसरे प्रश्न में पूछा गया है कि नीचे दिए गए शब्दों में मोटे काले वर्णों के बारे में बताइए कि उनमें किस स्वर का प्रयोग हुआ है। तो मोटे काले शब्द हैं देश। देखो दे है ना, दा और दा में ए स्वर लगा हुआ है तो इसको अलग कर दिया, व्यंजन और स्वर को अलग किया गया है। प्रति, ता, ता में ई की मात्रा लगी हुई है, ता व्यंजन अलग किया गया और ई स्वर अलग किया गया। बोलो में बस व्यंजन अलग किया गया और ओ स्वर अलग किया गया है। इसी तरह से नाते, ता और इसमें ए स्वर आया हुआ। अन्याय में या व्यंजन है, हलंत लगा हुआ है और आ स्वर है। मिलजुल में जा व्यंजन है, हलंत लगा हुआ स्वर, ऊ स्वर है। तो जितने भी व्यंजन हैं स्वर के बिना उनमें हलंत लगाया गया है और आ को अलग करके लिखा गया है। फिर आपका आया हुआ है पॉइंट नंबर फोर। नीचे दिए गए शब्दों को ध्यानपूर्वक पढ़िए और उनमें संयुक्त व्यंजनों के नीचे रेखा खींचिए। साथ ही यह भी बताइए कि इनमें दो व्यंजनों का संयोग है अथवा तीन व्यंजनों का। अब दिया गया है उन्हें, उन्हें में ना और हा, जो ना की पाई है उसको हटा करके हा लगा हुआ है क्योंकि वो स्वर के बिना है इसलिए उसके साथ जुड़ा हुआ है, तो इसमें दो व्यंजन आए हुए हैं। नमस्कार में सा के साथ का जुड़ा हुआ है, यानी सा का के साथ जुड़ा हुआ है, तो ये दो व्यंजन हैं। उज्जवल में दो जा और वा, यानी स्वर रहित दो जा और वा है, तो ये तीन व्यंजनों का संयोग हो गया। पुस्तक में सा ता के साथ जुड़ा हुआ है तो दो व्यंजन हो गए। जो जो ज्योत्सना दिया गया है, ज्योत्सना में ज्यो उत्सना, ये दो व्यंजन और ये तीन व्यंजनों का संयोग है। ख्याति में खा, खा के साथ या जुड़ा हुआ है, तो देखिए ख्याति में दो व्यंजनों का संयोग आया हुआ है। इसी तरह से नीचे कुछ संयुक्त व्यंजनों के पुराने और नए रूप दिए गए हैं। पुराने रूप के अनुसार एक एक उदाहरण भी दिया गया है। आप नए रूप का प्रयोग करते हुए एक एक शब्द और लिखिए।
ये पुराने रूप हैं। देखो इनमें कहीं भी हलंत नहीं लगा हुआ है, एक दूसरे के साथ जुड़े हुए। ये इसका नया रूप है जिसमें हलंत लगा हुआ है। ता है, देखियो पाई वाला व्यंजन है, इसलिए हलंत नहीं लगा, उसके ता के साथ ता जुड़ा हुआ है। बकाया सब हलंतीय व्यंजन है तो हलंत लगा हुआ है। पुराने रूप के अनुसार ये देखिए इसमें इस तरह से शब्द इन्होंने उदाहरण के रूप पर दे दिए। पर ये देखो पत्ता, पत्ता का इन्होंने यहाँ पर इस तरह से उदाहरण दिया हुआ है। इसका मतलब है कि इनको भी हमें नए रूप में लिखना है। विद्या, द्वार, शुद्ध, मिट्टी, पत्ता, उद्देश्य। तो ये हमने इनको नए रूप में लिखा हुआ है। तो बच्चों, अब आपको संयुक्त व्यंजन की बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त हो गई है। आपका होमवर्क है कि दो व्यंजन और तीन व्यंजन के संयोग वाले दस शब्द लिखने हैं। अब दो और तीन व्यंजन के संयोग वाले शब्द जो आपकी बुक में आए हैं उनके अलावा लिखने हैं। समझ में आ गई है? जैसे राष्ट्र, राष्ट्र लिखा है, इसमें देखो राष्ट्र, एक व्यंजन, दो व्यंजन, तीन व्यंजन, तो तीन व्यंजन का इसमें संयोग है। ठीक है, तो इस तरह से आपको धर्म, इसमें दो व्यंजनों का संयोग है। तो इस तरह से आपको नए शब्दों का निर्माण करके लिखना है। यही आपका होमवर्क है। धन्यवाद।